Hello everyone, mentor three six five के YouTube platform पे आप सभी का स्वागत है। और आज हम करने वाले हैं इंपॉर्टेंट डैम्स ऑफ इंडिया, महत्वपूर्ण बांध। और बहुत बार क्वेश्चन आता है, पूछा जाता है ये बांध किस नदी पे है या किस स्टेट में ये बांध पड़ता है। तो भाई इंपॉर्टेंट बांध हम देखने वाले हैं कंप्लीट। इसके बाद आपका अगर बांध से या डैम से क्वेश्चन आएगा तो इस वीडियो से बाहर नहीं जाएगा, ये गारंटी है। ठीक है मेरे भाई, तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। ज़बरदस्त तरीके से आप लोगों का प्यार मिल रहा है और वही हमें मोटिवेशन देता है कहीं ना कहीं और बेहतरीन काम करने के लिए। ठीक है, तो सबसे पहले देख लेते हैं बगलीहार बांध। बगलीहार बांध किस नदी पे रहेगा आपका? चिनाब नदी पे रहेगा। और चिनाब नदी कहाँ पड़ती है मेरे भाई? जम्मू एंड कश्मीर में। कौन सा बांध है? बगलीहार बांध। सारे बांध आपको रटने की जरूरत नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट बांध होंगे, उन पे मैं स्टार मार्क करता हुआ चलूंगा और बाकी बांध को आप पढ़ते हुए चलें। मैं हमेशा एक ही बात बार बार कहता हूं, स्टैटिक जीके को कभी भी रटे नहीं, उनके नोट्स बना ले और नोट्स को दस पंद्रह बीस पच्चीस बार रिवाइज करें, बार बार मल्टीपल रिविजन्स करें। जैसे मान लो आपने बांध का ही टॉपिक लगा लो, तो बांध के जो कंप्लीट टॉपिक के जो नोट्स होंगे उनको मैक्सिमम पंद्रह बीस मिनट में रिवाइज करना है। एक क्लास के नोट्स को दस पंद्रह मिनट में बस ऊपर ऊपर से रिवाइज करो और रिवाइज इतनी बार कर दो कि तीस चालीस बार रिवीजन दे दो उसको कि आप भूलो ना। ठीक है, रटने बैठ जाओगे पूरी क्लास को तो तीन तीन चार चार घंटे रटते रह जाओगे और सात दिन बाद दोबारा से साफ। तो कभी भी स्टैटिक जीके में गलती ना करें, रटने की गलती ना करें। ठीक है मेरे भाई, तो अब चलते हैं। सबसे पहला बांध आपका रहेगा बगलीहार बांध। बगलीहार बांध कहाँ रहेगा? चिनाब नदी के ऊपर, और जो कहाँ पे है? जम्मू और कश्मीर में। उसके बाद है चोल बांध। चोल बांध आपका कहाँ रहेगा? चोल नदी जम्मू कश्मीर में। सलाल बांध आपका कहाँ रहेगा? चिनाब नदी जम्मू कश्मीर में। और Uri dam, Uri dam star mark करता हुआ मैं चलूंगा। उरी डैम कहाँ रहेगा आपका? झेलम रिवर के ऊपर, जो कहाँ पे है? जम्मू एंड कश्मीर। झेलम नदी कहाँ पे रहेगी आपकी? जम्मू और कश्मीर के अंदर। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है कल्याणी बांध। कल्याणी बांध कहाँ रहेगा? स्वर्णमुखी नदी के ऊपर, जो कहाँ रहेगी आपकी? आंध्र प्रदेश में। स्वर्णमुखी नदी कहाँ रहेगी आपकी? आंध्र प्रदेश में। उसके बाद है कंडालेरू बांध। कंडालेरू बांध कहाँ है? कंडालेरू नदी पे, जो कहाँ रहेगी आपकी? आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट है श्रीशैलम बांध। श्रीशैलम बांध इंपॉर्टेंट बांध है, कृष्णा नदी पे रहेगा आंध्र प्रदेश। कृष्णा नदी आंध्र प्रदेश। कल्याणी बांध स्वर्णमुखी नदी आंध्र प्रदेश, कंडालेरू बांध कंडालेरू नदी आंध्र प्रदेश, श्रीशैलम बांध कृष्णा नदी आंध्र प्रदेश। उसके बाद है सोमशिला बांध। सोमशिला बांध आपका रहेगा पेन्ना नदी आंध्र प्रदेश में। कहां पे रहेगा? पेन्ना नदी आंध्र प्रदेश। उसके बाद है वेल्लीगलू बांध। वेल्लीगलू बांध रहेगा आपका पापीगनी रिवर के ऊपर। पापीगनी रिवर कहाँ रहेगी? आंध्र प्रदेश में।
जलापुट, जलापुट बांध आपका कहाँ रहेगा? आंध्र प्रदेश में। जलापुट गोदावरी नदी आंध्र प्रदेश में। पोलावरम बांध, पोलावरम इंपॉर्टेंट बांध है, गोदावरी नदी आंध्र प्रदेश पे रहेगा। कौन सा? पोलावरम, मोस्ट इंपॉर्टेंट। नागार्जुन सागर बांध, स्टार मार्क कर देता हूं। नागा अर्जुन सागर बांध बहुत बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, किस नदी पे है? कृष्णा नदी पे। और ये नदी, ये बांध कहां पे रहेगा? आंध्र प्रदेश में। कहां पे रहेगा मेरे भाई? आंध्र प्रदेश। नागार्जुन सागर बांध कहां रहेगा? आंध्र प्रदेश। किस नदी पे? कृष्णा नदी पे। किस नदी पे? कृष्णा नदी पे। उसके बाद है नेक्स्ट माइलावरम, माइलावरम बांध कहां रहेगा आपका? कृष्णा नदी आंध्र प्रदेश में। दिबांग बहुत इंपॉर्टेंट बांध, बहुत इंपॉर्टेंट। दिबांग बांध कहां रहेगा? दिबांग नदी अरुणाचल प्रदेश। दिबांग बांध दिबांग नदी अरुणाचल प्रदेश में रहेगा। उसके बाद रंगनादी बांध, रंगनादी बांध कहां रहेगा? अरुणाचल प्रदेश में। सुबनसिरी, ये भी इंपॉर्टेंट है, सुबनसिरी, सुबनसिरी बांध कहां रहेगा? सुबनसिरी रिवर पे। और सुबनसिरी रिवर कहां रहेगी? अरुणाचल प्रदेश में। दोबारा से देख लेते हैं, दिबांग बांध अरुणाचल प्रदेश, सुबनसिरी बांध अरुणाचल प्रदेश। ठीक है मेरे भाई, नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है चंदन बांध। चंदन बांध आपको कहाँ रहेगा? आपने देखा भी होगा, ज्यादातर लोगों का नाम, बच्चों का नाम चंदन आपको बिहार में ज्यादा देखने को मिलता है। तो चंदन बांध कहाँ पे रहेगा? बिहार में। दुर्गावती बांध, दुर्गावती नदी बिहार में। दुर्गावती बांध, दुर्गावती नदी कहाँ पे रहेगा? बिहार में। उसके बाद है नागी बांध, नागी बांध भी किस नदी पे है? नागी रिवर बिहार पे। गंगरेल बांध, गंगरेल बांध कहाँ रहेगा आपका? महानदी। महानदी कहाँ रहेगी आपकी? छत्तीसगढ़। गंगरेल बांध रहेगा छत्तीसगढ़ में, सॉरी महानदी छत्तीसगढ़ में नहीं है, गंगरेल बांध छत्तीसगढ़ में है। ठीक है, नदियां आपको पता है एक स्टेट से दूसरे स्टेट, तीसरे स्टेट में बहती रहती हैं, बड़ी बड़ी नदियां हैं, बहुत सारे स्टेटों से होके गुजरती है। तो गंगरेल बांध कहाँ है? छत्तीसगढ़ में। गंगरेल बांध कहाँ है? छत्तीसगढ़ में। उसके बाद है कूटाघाट बांध। कूटाघाट बांध आपका खारंग नदी पे रहेगा, ये भी कहाँ रहेगा आपका? छत्तीसगढ़ में। कूटाघाट बांध कहाँ रहेगा? खारंग नदी छत्तीसगढ़ के ऊपर। उसके बाद है मिनी माटा बांध, इसको हसदेव बांध के नाम से भी जानते हैं, ये हसदेव नदी पे है मिनी माटा बांध, और ये भी कहाँ रहेगा आपका? छत्तीस में। दुधावा बांध, ये इंपॉर्टेंट बांध है आपका, स्टार मार्क कर लीजिए। दुधावा बांध कहाँ रहेगा? महानदी के ऊपर, और महानदी कहाँ पे है? ये दुधावा बांध कहाँ पे है आपका? छत्तीसगढ़ में। दुधावा बांध आपका कहाँ पे है? छत्तीसगढ़ में। किस नदी पे है? महानदी। दुधावा बांध कहाँ पे है आपका? महानदी पे। महानदी कहाँ पे है? छत्तीसगढ़ में। उसके बाद है सरदार सरोवर। सरदार सरोवर मोस्ट इंपॉर्टेंट बांध है नर्मदा नदी पे। सरदार सरोवर नर्मदा नदी गुजरात में रहेगा। उकाई बांध, उकाई बांध कहाँ रहेगा? ताप्ती नदी गुजरात।
उकाई बांध आपका कहाँ रहेगा? दोनों मोस्ट इंपोर्टेंट में डाल लेना। सरदार सरोवर बांध कहाँ रहेगा? गुजरात में। उकाई बांध कहाँ रहेगा? गुजरात में। सरदार सरोवर नर्मदा नदी पे और उकाई बांध ताप्ती नदी पे। उकाई बांध किस पे है? ताप्ती नदी पे। सर, सरदार सरोवर किस पे है? नर्मदा। बार बार मैं दोहरा रहा हूं, जो इंपॉर्टेंट है उनको तो रट डालो, बार बार रिवीजन कर डालो, ठीक है मेरे भाई। नंगल बांध, नंगल बांध किस पे रहेगा? सतलुज नदी, भाखड़ा नंगल भी बोलते हैं। नंगल बांध किस पे रहेगा? सतलुज नदी पंजाब में। उसके बाद है दमसल बांध, ये भी कहाँ रहेगा? दमसल नदी पंजाब के अंदर। दमसल बांध दमसल नदी पंजाब में। नंगल बांध आपका कहाँ रहेगा? सतलुज नदी पंजाब में। उसके बाद आपका सरदार सरोवर नर्मदा नदी पे। उकाई बांध ताप्ती गुजरात, ताप्ती नदी गुजरात पे कौन सा रहेगा? उकाई बांध। उसके बाद रणजीत सागर बहुत इंपॉर्टेंट है, रणजीत सागर बांध रावी नदी पंजाब में रहेगा। रणजीत सागर बांध कहाँ रहेगा? रावी नदी पंजाब में। रणजीत सागर बांध कहाँ रहेगा? रावी नदी पंजाब में। उसके बाद है नेक्स्ट, नेक्स्ट देख लेते हैं Bhakra dam. Bhakra dam sorry Nangal dam था वो, ये क्या था? नंगल बांध था, ये था भाखड़ा डैम। भाखड़ा डैम भी आपका कहाँ रहेगा? सतलुज नदी, और ये कहाँ पड़ता है? हिमाचल प्रदेश के अंदर। हिमाचल प्रदेश में भाखड़ा डैम कहाँ पे रहेगा? हिमाचल प्रदेश, सतलुज रिवर। चमेरा बांध रावी नदी, इंपॉर्टेंट में मार्क कर लेना आप ये, महाराणा प्रताप सागर और ये दोनों। चमेरा बांध रावी नदी हिमाचल प्रदेश में रहेगा। महाराणा प्रताप सागर बांध व्यास नदी हिमाचल प्रदेश में रहेगा। उसके बाद पढ़ो बांध, ये व्यास नदी हिमाचल प्रदेश में रहेगा। पढ़ो बांध व्यास नदी हिमाचल प्रदेश में, महाराणा प्रताप सागर बांध व्यास नदी हिमाचल प्रदेश में। पढ़ो बांध और महाराणा प्रताप सागर, महाराणा प्रताप सागर बांध इंपॉर्टेंट है, व्यास नदी आपका हिमाचल प्रदेश में रहेगा। भाखड़ा नंगल सतलुज नदी कहाँ पे रहेगा? हिमाचल प्रदेश में। उसके बाद है नेक्स्ट कोनार दामो। कोनार दामो है कुनार नदी के ऊपर, ये है झारखंड के ऊपर। मैंथन बांध ये है बार बरकार नदी के ऊपर, ये भी झारखंड में। पंचेत दाम ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पंचेत ये है दामोदर नदी के ऊपर झारखंड में। पंचेत डैम, पंचेत डैम आपका कहाँ रहेगा? दामोदर झारखंड में। एक बार दोबारा से देख लो, पंचेत बांध दामोदर नदी झारखंड में, झारखंड में रहेगा ये पंचेत डैम। उसके बाद है तेनुघाट। तेनुघाट आपका कहाँ रहेगा? दामोदर नदी झारखंड में। तेनुघाट आपका कहाँ रहेगा? दामोदर नदी झारखंड में। अलमाटी बांध, अलमाटी इंपॉर्टेंट डैम में से आता है, इंपॉर्टेंट बांध है अलमाटी बांध। अलमाटी कहाँ रहेगा? भद्रा नदी, याद कर लेना क्वेश्चन आता है, अलमाटी भद्रा नदी कर्नाटका में। अलमाटी कहाँ पे रहेगा? भद्रा नदी कर्नाटका के अंदर। उसके बाद है हेमवती बांध। हेमवती बांध आएगा हेमवती नदी के ऊपर कर्नाटका के अंदर। हेमवती बांध कहाँ रहेगा? हेमवती नदी कर्नाटका में। अलमाटी बांध भद्रा नदी कर्नाटका, अलमाटी बांध भद्रा नदी कर्नाटका के अंदर। ठीक है मेरे भाई, नेक्स्ट चलते हैं।
नेक्स्ट है हिडकल बांध, घटप्रभा नदी। हिडकल बांध कहाँ रहेगा आपका? घटप्रभा नदी। हिडकल बांध घटप्रभा नदी कहाँ पे रहेगा? कर्नाटका में। उसके बाद है लक्या बांध। क्या है? लक्या बांध, ये आपका रहेगा लख्या नदी पे, लख्या नदी पे रहेगा लख्या बांध कर्नाटका के अंदर। और उसके बाद है लिंग नकमक्की। लिंग नकमक्की क्या है? ये सरबती नदी पे है। मालाप्रभा इंपॉर्टेंट डैम है, मालाप्रभा डैम कर्नाटका के अंदर, इंपॉर्टेंट डैम है मालाप्रभा डैम कर्नाटका के अंदर। देखो मैं आपको फिर बता रहा हूँ, जिसको मैं स्टार मार्क करके चल रहा हूँ उनको इंपॉर्टेंट करके चलना है, क्योंकि क्वेश्चन हर बांध से नहीं पूछा जाता, पर मैंने कोशिश करी है सभी बांधों को कवर करने की, क्योंकि टी सी एस कुछ भी पूछ लेता है मेरे भाई, किसी भी बांध के बारे में पूछ सकता है, इसलिए हम हंड्रेड परसेंट चीजों को कवर कर रहे हैं। दंतीवाड़ा, दंतीवाड़ा इंपॉर्टेंट है, व्यास नदी, बनास नदी है, सॉरी गुजरात के अंदर, व्यास नहीं है बनास है, बनास नदी कहाँ पे है? गुजरात। दंतीवाड़ा बांध। कनाडा बांध कहाँ पे रहेगा? माही नदी गुजरात में। माही आपको पता है, नरेंद्र सिंह मोदी को हम बोल सॉरी अपने धोनी क्रिकेट में जब धोनी माही मार रहा है, आपने काफी बार सुना भी होगा जो बच्चे क्रिकेट देखते हैं, माही नदी। कडाना बांध माही गुजरात के अंदर। उसके बाद है कमलेश्वर बांध हिरण नदी गुजरात के अंदर, कमलेश्वर बांध हिरण नदी गुजरात। सरदार सरोवर डैम, सरदार सरोवर डैम बहुत इंपॉर्टेंट है, सरदार सरोवर नर्मदा नदी गुजरात के अंदर। सरदार सरोवर डैम कहाँ रहेगा? नर्मदा नदी गुजरात के अंदर। उसके बाद है आपका सुपा बांध, सुपा बांध काली नदी कर्नाटका के अंदर। तुंगभद्रा, ये भी इंपॉर्टेंट है, तुंगभद्रा, तुंगभद्रा कहाँ पे रहेगा? कर्नाटक के अंदर। तुंगभद्रा कहाँ रहेगा? कर्नाटक के अंदर। चेरुथोनी, चेरुथोनी, चेरुथोनी नदी पे रहेगा केरला के अंदर। उसके बाद है इद माल्यार, इद माल्यार ये भी इंपॉर्टेंट बात है, ये पेरियार नदी पे रहेगा केरला में। इद माल्यार कहाँ रहेगा? पेरियार नदी केरला में, इद माल्यार, इद माल्यार, इद माल्यार। उसके बाद तुंगभद्रा भी आपका कर्नाटका में रहेगा। नेक्स्ट चलते हैं, इडुकी बहुत इंपॉर्टेंट है। इडुकी कहाँ रहेगा आपका? इडुकी आर्क बांध, ये कहाँ रहेगा? पेरियार नदी केरला में। उसके बाद है कुलमाऊ, कुलमाऊ बांध कहाँ रहेगा? कलियार नदी केरला में। नेयर बांध, ये भी इंपॉर्टेंट बांध में से आता है, नेयर बांध। नेयर बांध आपका कहाँ रहेगा? नेयर नदी केरला में। नेयर बांध कहाँ रहेगा? नेयर नदी केरला में। और मुल्ला पेरियार डैम कहाँ रहेगा? पेरियार नदी केरला में। मुल्ला पेरियार डैम कहाँ पे रहेगा? पेरियार नदी केरला के अंदर, ठीक है। उसके बाद बाणसागर बांध, बाणसागर रहेगा आपका सोन नदी मध्य प्रदेश, सोन नदी मध्य प्रदेश। बरगी बांध, बरगी बांध आपका कहाँ रहेगा? नर्मदा, नर्मदा नदी। एक बार पेन चेंज कर लेते हैं। बरगी बांध आपका कहाँ रहेगा? नर्मदा नदी मध्य प्रदेश के अंदर। गांधी सागर बांध, ये इंपॉर्टेंट है आपका, गांधी सागर बांध ये कहाँ रहेगा? चंबल नदी के ऊपर मध्य प्रदेश के अंदर। चंबल नदी मध्य प्रदेश पे आपका कौन सा बांध रहेगा? गांधी सागर बांध। गांधी सागर बांध, भाई नोट्स बना लो बेहतरीन तरीके से, ठीक है। इंदिरा सागर बांध ये आपका कहाँ रहेगा? नर्मदा नदी, ये कहाँ पे रहेगा? मध्य प्रदेश में, इसको भी इंपॉर्टेंट मार्क कर लो। गांधी सागर बांध कहाँ रहेगा? चंबल नदी में, ये कहाँ रहेगा? मध्य प्रदेश में। इंदिरा सागर बांध कहाँ रहेगा? नर्मदा नदी, ये कहाँ रहेगा? मध्य प्रदेश में। उसके बाद है नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है? मदीखेड़ा बांध, सिंध नदी मध्य प्रदेश में। मदीखेड़ा बांध आपका कहाँ है? सिंध नदी मध्य प्रदेश में क्या है? मदीखेड़ा बांध। ओंकारेश्वर, ओंकारेश्वर बांध कहाँ है? इंपॉर्टेंट बांध में से आता है, नर्मदा नदी के ऊपर और मध्य प्रदेश में। ओंकारेश्वर बांध कहाँ है? नर्मदा नदी मध्य प्रदेश के अंदर। तवा बांध आपका कहाँ है? तवा रिवर मध्य प्रदेश के अंदर। तवा बांध कहाँ है? तवा रिवर मध्य प्रदेश के अंदर तवा बांध। हीराकुंड बांध कहाँ है? महानदी उड़ीसा, बहुत इंपॉर्टेंट बांध है हीराकुंड बांध। हीराकुंड बांध बहुत इंपॉर्टेंट है महानदी उड़ीसा के अंदर। हीराकुंड बांध बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है महानदी उड़ीसा के अंदर। नेक्स्ट है इंद्रावती बांध। इंद्रावती बांध कहाँ रहेगा? इंद्रावती नदी पे। कपूर बांध कपूर नदी पे और मदिरा बांध मदिरा शाखा नदी पे। तीनों कहाँ पे रहेंगे आपके? उड़ीसा के अंदर। इंद्रावती बांध, कपूर बांध और मदिरा बांध, ये तीनों कहाँ रहेंगे आपके? उड़ीसा के अंदर। नेक्स्ट चलते हैं भाटसा बांध। भाटसा बांध आपका कहाँ रहेगा? भाटसा एंड चोरना रिवर पे महाराष्ट्र में। ईसापुर बांध कहाँ रहेगा? पेनगंगा, पेनगंगा महाराष्ट्र में। ईसापुर बांध कहाँ रहेगा? पेनगंगा महाराष्ट्र में। नेक्स्ट है नेक्स्ट है जया कवाड़ी। जया कवाड़ी कहाँ रहेगा? गोदावरी नदी महाराष्ट्र में। जया कवाड़ी कहाँ रहेगा? गोदावरी नदी, ये इंपॉर्टेंट है। कोयना बांध, कोयना बांध बार बार पूछा जाता है, कोयना रिवर महाराष्ट्र पे रहेगा कोयना बांध, ठीक है मेरे भाई। उज्जैनी बांध भी आपका पूछा जाता है, भीमा नदी, भीमा नदी महाराष्ट्र में रहेगा उज्ज उज्जैनी बांध, उज्जैनी बांध या भीम बांध के नाम से इसको जानते हैं। ये आपका कहाँ पे रहेगा? भीमा नदी महाराष्ट्र में। उसके बाद है वरना बांध। वरना बांध आपका रहेगा वरना रिवर महाराष्ट्र में। वरना बांध आपका रहेगा वरना रिवर महाराष्ट्र के अंदर, ठीक है मेरे भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बीसालपुर, बीसालपुर डैम आपका रहेगा बनास रिवर राजस्थान के अंदर। बीसालपुर डैम कहाँ रहेगा? बनास रिवर राजस्थान। जवाहर सागर बांध इंपॉर्टेंट डैम है, इंपॉर्टेंट डैम को मार्क कर लेना। जवाहर सागर बांध आपका कहाँ रहेगा? चंबल, चंबल, चंबल नदी में। चंबल नदी कहाँ पे रहेगी आपकी? राजस्थान में, ठीक है मेरे भाई, चंबल नदी राजस्थान में। ये क्या है? जवाहर सागर बांध। जवाई बांध आपका कहाँ रहेगा? जवाई नदी पे, ये राजस्थान में रहेगा। राणा प्रताप सागर बांध चंबल नदी पे, इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, ये आपका कहाँ रहेगा? राजस्थान में। राणा प्रताप सागर बांध चंबल नदी राजस्थान में। भवानी सागर, ये भी इंपॉर्टेंट है। भवानी सागर बांध आपका कहाँ रहेगा? भवानी नदी तमिलनाडु पे। भवानी सागर बांध आपका कहाँ रहेगा? भवानी नदी तमिलनाडु के ऊपर। मेट्टूर बांध भी इंपॉर्टेंट है, मेट्टूर बांध भी इंपॉर्टेंट है आपका, कावेरी नदी पे रहेगा तमिलनाडु। मेट्टूर बांध, भवानी सागर बांध, भवानी सागर और मेट्टूर दोनों कहाँ पे रहेंगे? तमिलनाडु में। उसके बाद है वेगई बांध, वेगई बांध आपका कहाँ रहेगा? तमिलनाडु में। अलियार बांध भी कहाँ रहेगा? तमिलनाडु में। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट है निजाम सागर बांध। निजाम सागर बांध कहाँ है? मजीरा नदी, मजीरा नदी तेलंगाना पे। निजाम सागर बांध कहाँ है? मजीरा नदी तेलंगाना में। और रामागुंडम, ये इंपॉर्टेंट मार्क कर लो, रामागुंडम इंपॉर्टेंट मार्क कर लो, गोदावरी नदी तेलंगाना में रहेगा। रामागुंडम बांध कहाँ रहेगा? गोदावरी नदी तेलंगाना में। ठीक है मेरे भाई। श्री राम सागर बांध कहाँ रहेगा? गोदावरी नदी तेलंगाना में। रामागुंडम कहाँ रहेगा? गोदावरी नदी तेलंगाना में। उसके बाद है सिंगूर बांध, ये भी कहाँ रहेगा? मजीरा तेलंगाना में। रिहंद बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत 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 इंपॉर्टेंट बांध है रिहंद बांध। रिहंद कहाँ रहेगा आपका? रिहंद रिवर उत्तर प्रदेश में। रिहंद रिवर उत्तर प्रदेश के अंदर कौन सा रहेगा? रिहंद डैम। रिहंद डैम कहाँ पे रहेगा? रिहंद रिवर उत्तर प्रदेश में। उसके बाद आती है राजघाट। राजघाट बांध कहाँ रहेगा? बेतवा नदी उत्तर प्रदेश में। राजघाट बांध कहाँ रहेगा? बेतवा नदी उत्तर प्रदेश में। राजघाट बांध कहाँ रहेगा? बेतवा नदी उत्तर प्रदेश में। ठीक है मेरे भाई। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं, परीक्षा बांध, माता टीला और धनरोल। इसमें से माता टीला इंपॉर्टेंट है और ये तीनों बांध आपके कहाँ रहेंगे? उत्तर प्रदेश में। ये आपका रहेगा घग्गर नदी पे धनरोल बांध, बेतवा नदी पे दोनों रहेंगे परीक्षा बांध और माता टीला बांध। माता टीला और परीक्षा दोनों बांध कहाँ पे रहेंगे? बेतवा नदी पे। और ये कहाँ रहेगा आपका? उत्तर प्रदेश में। कहाँ पे रहेगा? उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट चलते हैं, टिहरी बांध बहुत इंपॉर्टेंट है। टिहरी बांध भागीरथी उत्तराखंड, टिहरी बांध भागीरथी उत्तराखंड इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, स्टार मार्क कर लेना। लखवार बांध यमुना नदी उत्तराखंड, लखवार बांध यमुना नदी उत्तराखंड। उसके बाद है कोटेश्वर बांध, कोटेश्वर बांध भागीरथी उत्तराखंड। उसके बाद है तपोवन विष्णुगढ़ बांध, ये भी इंपॉर्टेंट है, तपोवन विष्णुगढ़ बांध ये आपका धौली गंगा नदी पे उत्तराखंड में रहेगा, धौली गंगा नदी उत्तराखंड में रहेगा। नंदा देवी नेशनल पार्क कहाँ है? ठीक है, एक बार कमेंट करके बताएं। जो बच्चे सीरियस हैं और इस क्लास को डेली देखते हैं और चाहते हैं कि स्टैटिक जीके की बिल्कुल कंप्लीट सीरीज आपको चालीस क्लासेस में मिल जाए, जिससे बाहर क्वेश्चन ना जाए, प्लीज कमेंट करें कि नंदा देवी नेशनल पार्क आपका कहां पे रहेगा। उसके बाद है पचेत दाम, पचेत दाम, पचेत दाम कहां रहेगा? दामोदर वेस्ट बंगाल, पचेत। ठीक है मेरे भाई। नेक्स्ट पचेत डैम कहां रहेगा?
ठीक है। उसके बाद अब कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं जो T C S based previous year question है, जो बार बार एस एस सी और सी जी एल सी एच एस एल वगैरह में पूछे जा रहे हैं। तो दो लार्जेस्ट डैम की अगर बच्चे बात करते हैं तो ये किस रिवर पे बना है? तो लार्जेस्ट डैम कौन सा है? हीराकुंड। हीराकुंड किस नदी पे बना है? तो ये आपका बना है महानदी पे। हीराकुंड कहाँ बना है? महानदी पे। नेक्स्ट है आपका which of the following dams is located in Madhya Pradesh. Madhya Pradesh में कौन सा है? तो आपको पता है था मैंने, कोयना कहाँ पे है? महाराष्ट्र में। कोयना कहाँ पे? महाराष्ट्र में। तो तौवा कहाँ पे रहेगा? तौवा डैम कहाँ पे रहेगा? मध्य प्रदेश के अंदर। कहाँ पे रहेगा मेरे भाई? मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट चलते हैं, Which of the following rivers is Pakistan constructing a dam name Dimar Basha? Diamer Basha, Diamer Basha ना बांध नाम का बांध बन रहा है, किस नदी पर बन रहा है? तो मेरे भाई ये सिंधु नदी पर बन रहा है। डायमार बशा ना ये जो बांध बन रहा है ये किस नदी पर बन रहा है? सिंधु नदी पे। नेक्स्ट है Uttarakhand first gravity dam, Uttarakhand का पहला गुरुत्वाकर्षण बांध, ये कहाँ रहेगा आपका? ये रहेगा आपका Sang dam, Sang dam, Sang dam. ठीक है मेरे भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, ये है लिंग मक्की। आपके सामने अभी हमने डिस्कस करा था लिंग मक्की बांध निम्नलिखित में से किस नदी पर बनाया गया, मैंने आपको बताया था, इसीलिए हम सारे बांध कवर कर रहे हैं। इंपॉर्टेंट में से तो पूछा जाता ही है, लेकिन कुछ भी पूछ लेता है, कोई भरोसा नहीं है टी सी एस का। ठीक है, तो ये है लिंग मक्की, ये आपका रहेगा सरवती नदी पे। किस पे? श्रावस्ती या सरवती नदी आप इसको बोल सकते हैं। ठीक है। Which type of dam is a temporary dam constructed to exclude water from the specific, किस प्रकार का बांध एक विशेष क्षेत्र में पानी को बाहर करने के लिए बनाया जाता है अस्थायी तौर पर? तो ये कौन सा बनाया जाता है? कोफर, कोफर डैम बनाया जाता है। तो भाई इस प्रकार का अगर कोई क्वेश्चन आएगा तो कोई भी नहीं कर पाएगा, चाहे कोई मर्जी कोई क्यों ना हो। अगर कोई भी बच्चा होगा पढ़ने वाला तो इस प्रकार का क्वेश्चन अगर टी सी एस पूछता है तो ऐसे क्वेश्चन को स्किप ही करना होता है, तुक्का नहीं मारना होता, नेगेटिव नहीं करना। अगर चारों ऑप्शनों में से आपको कोई नॉलेज नहीं है, क्वेश्चन की आपको कोई नॉलेज नहीं है, तो कभी भी तुक्का मत मारो, स्किप करो। ठीक है मेरे भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Sardar Sarovar dam is situated, Sardar Sarovar कौन से राज्य में है और किस नदी पे है? तो सरदार सरोवर गुजरात राज्य में है और नर्मदा नदी पे रहेगा। किस पे रहेगा? नर्मदा नदी पे। नेक्स्ट चलते हैं। On which river in which state Jayakwadi, Jayakwadi कहाँ पे है और किस नदी पे है? तो ये आपका रहेगा गोदावरी नदी पे, और ये कहाँ पे रहेगा? महाराष्ट्र में। जायकवाड़ी, जायकवाड़ी, जायकवाड़ी। ठीक है भाई। उसके बाद है in which state has the highest number of large dam as of January दो हज़ार इक्कीस। जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक किस भारतीय राज्य में सबसे अधिक बांध थे? किस राज्य में सबसे अधिक बांध थे? तो मेरे भाई महाराष्ट्र में सबसे अधिक बांध थे। किस राज्य में सबसे अधिक बांध थे? महाराष्ट्र में। नेक्स्ट चलते हैं, हीराकुंड बांध। हीराकुंड बांध ओडिशा में किस शहर के पास बनाया गया है? तो हीराकुंड आपको पता है संबलपुर, संबलपुर के पास बनाया गया, संबलपुर, ठीक है मेरे भाई। नेक्स्ट है आपका कृष्णा राजसागर बांध कहाँ स्थित है? कृष्णा राजसागर बांध आपका कर्नाटका में है। कहाँ पे है? कर्नाटका में। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है मेरे भाई, बेहतरीन तरीके से याद कर लो। हीराकुंड डैम कहाँ स्थित है? तो भाई बार बार पूछा जा रहा है, उड़ीसा में ही, इंपॉर्टेंट मार्क कर लो। हीराकुंड मैंने आपको बताया भी था, हीराकुंड डैम। उसके बाद है नेक्स्ट सोमशिला, सोमशिला, सोमशिला है ना, तो ये आपका कहाँ रहेगा? आंध्र प्रदेश, है ना। सोमशिला बांध आपका कहाँ रहेगा? आंध्र प्रदेश में, हमने आज डिस्कस भी किया है। टिहरी बांध आपका कहाँ रहेगा? उत्तराखंड में। टिहरी डैम आपका कहाँ रहेगा? उत्तराखंड में। नेक्स्ट है ये है कलनई, कलनई बांध आपका कहाँ रहेगा? कलनई बांध रहेगा आपका तमिलनाडु। कलनई बांध आपका कहाँ पे रहेगा मेरे भाई? तमिलनाडु। कलनई, कलनई, कलनई बांध, वेयर is Kallanai बांध सिचुएटेड? तो ये आपका कहाँ रहेगा? आपका तमिलनाडु। नेक्स्ट चलते हैं, वेयर is Cheruthoni, Cheruthoni बांध आपका कहाँ स्थित है? वेयर is Cheruthoni बांध लोकेटेड? तो ये आपका कहाँ पे हो जाएगा? केरला में। आज हमने डिस्कस भी करा है चेरुथोनी बांध, ठीक है मेरे भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है उकाई बांध। उकाई बांध कहाँ पे स्थित है? तो उकाई आपका गुजरात के अंदर रहेगा, इंपॉर्टेंट बांध है उकाई बांध। तो ये आपके कुछ क्वेश्चंस थे, ये आपके कुछ क्वेश्चंस थे जो हमने डिस्कस करने की कोशिश करी। तो स्टैटिक जीके की डैम्स ऑफ इंडिया की इंपॉर्टेंट क्लास यहीं पे समाप्त करते हैं। कम टाइम में ज्यादा से ज्यादा बांध्स को हमने डिस्कस करने की कोशिश करी और उम्मीद करते हैं भगवान करे कि इसी क्लास में से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए और बढ़िया तरीके से आप उस क्वेश्चन को करके आओ, फोड़ के आओ एग्जाम में जबरदस्त तरीके से, और एग्जाम में आपका नंबर नहीं कटना चाहिए। स्टैटिक जीके में जितनी मेहनत मैं आप लोगों के लिए कर रहा हूं उतनी मेहनत, उतनी जान आप भी लगा दो और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। जुड़े रहे mentor three six five के साथ। जय हिंद, बाय, टेक केयर।